आप तो मेरी प्रतिक्षा में पहले से ही खने हैं यमदेव तक तो आपने मेरी चुनवसी के बारे में भी सुना ही होगा कहिए, क्या उत्तर है आपका मेरा स्वागत करके अपना राज्यत्य आगेंगे या मेरा सामना करके अपने प्राण हे असुर स्रेश्ट, मैं आपके आधिंता स्विकार करने के लिए तयार हूँ, बस एक विंती है मेरी शर्त को विंती का नाम देकर पहलाना चाते हो मुझे यमराज असुर राज मूरा के सामने शर्त रख पाओ, इतना सामार्थ नहीं है तुम मैं इसका अभास है मुझे असुर राज, पर मैं आपकी आधिंता स्विकार करूँ, इससे पहले आपको स्वामी धर्म का पालन करना होगा मेरे पुराने स्वामी के ख्रोच से मेरी रक्षा करनी होगी आपको कौन है तुम्हारा पुराना स्वामी? भगवान श्री नारायन पर चोटी मा, मुरासु को तो श्री नारायन से भी रक्षा का वर्दान प्राप्त ता ना? जे ही तो स्री नारायन की लीला थी बलराम पर वो राक्षस अपने दम्व में जे समझी ना पाओ कि वो क्या भूल करने जारो है अब पहुंच को, फगवान स्री नारायन को चुनौती देने के लिए वही थेर जाओ असूर राजमुरा यहां क्यों आए? आपको पराजित करने और यह वैकूंठ चितने ताकि मैं यमलोग का स्वामी बन सकूँ फिर आओ, युद्ध भूमी में मेरा सामना करूँ यह नहीं जानते कि इन से ना हारने का वर्दान तो मैं पहले ही प्राप्त कर चुका हूँ इसलिए युद्ध ठीक से आरंभ हो पाए, उससे पहले ही इन्हें जीत लूँगा मैं बना करे हार giàं हाले है युद्ध ऴर्मां युद्ध रिर छूँए नहीं रवध के लिग युद्ध रफजीन वास वास त determinत क dunno और इस प्रकार जे युद्ध वर्सों वर्सों तक चलता रहो दोनों युद्धा पूरे ब्रह्मान में अनेक अस्त्रों सस्त्रों के साथ युद्ध करते रहे फिर क्या हुआ मैया? उस युद्ध को कभी समाप्त हो आओ? पर कैसे? सीग्र ही वो राक्षस थक गवलला खड़े खड़े देख क्या रहे है नारायन? आक्रमान कीजिए वध कर दीजिए मेरा मैं तुम्हारी वीरता से प्रभावित हो इसलिए इतनी थकान की स्थिती में मैं तुम जैसे वीर पर आक्रमन नहीं करूँगा जाओ विश्राम करो यदि फिर से युद्ध करने की इच्छा हो तो तुम्हारा स्वागत होगा जे कहके स्री नारायन बद्रिका आस्रम चले गए और वहां हीमवत नाम की एक कंद्रा में ध्यान लगा के बैठ गए उधर वो राक्छस निस्राम करने लगो अनेकों दिन बीट गए और अब वो राक्छस मूरा फिर से स्वस्थ होके बलवान हो गया था उसने अपनी सारी सक्ती फिर से प्राप्त कर ली थी स्री नारायन ने उस पर दया करी थी पर वो फिर से स्री नारायन को चलने को तयार होगा थ्यान में बैठे बैठे श्री नारायन योग निद्रा में चले गए पर दुस्त मूरा इसी अफसर का लाव उठाके उनकी कंद्रा में गोसायो ताकि वो सोते वे स्री नारायन पर आक्रमन कर सके आज इस लंबे युद्ध को चीत कर अपने इस अंतिम शत्रू का भी अंत कर दूंगा मैं इस खिर चारायन वे जिस वे लोगी का फिर दूंगा झाल कर दूंगा झाल कर दूंगा झाल कर दूंग झाल झाल दुष्ट राक्षस प्रभू ने तुझ पर दया की तुझे समलने का अफसर दिया तु इन ही परी छल से वार करने चला है मैं आजय हूँ मुझे कोई पराजित नहीं का सकता ब्रम्हा का वर्दान है मुझे तुने नारायन से अब पराजय होने का वर्दान मांगा था मूर्ग उनकी शक्ती से नहीं ध्यान से देख मैं तेरी मृत्यू हूँ मृत्यू वो तेवी कौन थी छोटी मां? और कौन वल्राम वो ही तो थी तेवी एकाद सी मुझे शमा कीजे प्रभू आपकी आग्या के बिना ही युद्ध करके आपके शत्रू को मृत्ति के घाट उतार दिया शमा नहीं आपकी तो प्रशंसा होनी चाहिए देवी असुर राज को मार कर आपने सभी देवताओं को मुक्त करवाया है इस पापी के अहंकार से तीनों लोकों की रक्षा की है आपने आप एकादशी की तिथी पर मेरी एकादश इंद्रियों से उत्पन हुई है इसलिए मेरे सभी भक्त आपको उत्पन एकादशी के नाम से जानेंगे सभी तिथियों में आपका स्थान सर्वश्रेष्ट होगा जिस तरह आपने राक्षस के आक्रमन से मेरी रक्षा की है उसी परकाद एकादशी के दिन वरत करके जो भी भक्त आपकी कथा सुनेगा बैस्वेम उसकी रक्षा करूँगा जो आपकी पूजा करेगा उसे मेरी विशेश कृपा प्राप्त होगी और उसके साथ साथ उसे मिलेगा धन, सिध्धी और मोक्ष इसी दिये आज के दिन वरत रखने का बहुत अधिक महत्व होतो है बोलो एकादसी मैया की जै बोलो श्री नारायन भगवान की जै प्रभू की क्रिपा से एकादसी का महत्व भी पता चलगो और मेरा वरत भी सफल होगो अब भी नहीं भूला रहा एकादसी का वरत पूरी तरह तभी सफल होता है जब बादसी के दिन उससे पूरा किया जाता है आवेश्यक आपको ये आभास होना कि उस विष्णु अवतार को पराजित करने के लिए आपके साधारन ये उद्धाव में वो सामर्थ्यन नहीं है वो विष्णु अवतार कुछ अधिक ही असाधारन है वो! गिर आव णाड़ा! टुटको जुटको चूजूए! अब मैं दिखाऊंगा अस विशन वापतार को असाधारण शत्रू क्या होता है कंच मामा अधिर हो रहे हैं पर महिया ने मुझे अभी तक बार जानी की आगया नहीं दिया अभी उन्हें किसी और राक्षिस को यहां भीजनी से रोकने के लिए मुझे कुछ करना होगा कौन हो तुम बच्पंसे मुझे मारने का सब न देख रहे हैं फिर मुझे नहीं पहचानते पच्पंसे पच्पंसे विशन वापतार कोई काना बुलाता है तो कोई मूरली तर पुकारता है कोई माघंचोड क्याता है कोई क्याता है चिट्चोड पर विशन वापतार इस नाम से तुआ बस आप ही मुझे बुलाते हो मामा जी इतना थास कि तु यहां आ गया है यहां आ तो गया तु विशन वापतार कि तु यहां से जीवित नहीं जाएगा तेरे शीश को तेरे धड़ से अलग करतूँगा मैं मां कहां देख रहो मामा जी मैं तो यहां हूँ मामा जी आप सदीव इसी तरह करूद में रहते हो क्या तिरारा छोड़ छोड़ मेरी तलवार को छोड़ो दो ताप जब पक्रावी छोड़ो यहां हूँ छोड़ो यहां हूँ मामा जी आप थग्याओंगे थोड़ा विश्राम करना आपका तो पता ने मैं अबस्ते थग्याओं मेरे सिभासन पर बैठने का तुसास अब ही तो बस अप्यास कर रहा था मामा जी भविश्व में उचे तो बैठना है आपने बल्ड प्रेयोग करके से अपने पिता जी से छीना था मैं आज से छिलूँगा जो छर और बल्ड से लिया जाए वो अधिक समय तक टिकता ने है मामा जी अए जी वाए अपने और अजाट अब प्रह लाए ईण गष्पक्पक्र अभर झाल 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 सिर्यापक वी सिंकंगा सन्छोनना हो गाल ो प्रोग तुक भूमना सिहासन छीन नाचाथ वो आख रहा है सानी सानीको सानीको दुर्जान, बंग कर दो सभी द्वार और जरों के, सब के सब, और इसकी हर संभावना पर इतना चड़ा पहरा बिठा दो, कि ना तो कोई महल के बीतर आ सके, ना तो भार जा सके, मुझे महल की चप्पे-चप्पे की सूचना चाहिए, जाओ! असे असन, मुझे तो बस कुछ समय चाहिए था, वो मिल गया, अब कर ते रिया प्रतिक्षा, जे, अपने आपसे बाते क्यों कर रहो है, जी? आप मुस्कुरा क्यो रहे हों? ना, कचु ना! बताओ क्यों मुस्कुरा रहे हो? तुम्हे ही पर गयो है, जे! जब तुम ब्रत करती हो, तो तुम भी ऐसा ही करती हो! इसी प्रकार भूक अधिर लगने पर, अपना ध्यान भाठकाने के लिए, स्वायम से ही बढ़बढाती रहती है। हम्हम, होगा। आपको तो बस मेरा उभास उडाने के लिए बहान आ चाहिए। लल्ला, भूक लगी है। ना मैया, वर्त करे तो भूक क्या से लगेगी। यदि लगी हो, तो छोटे बालकों को थोड़ी बहुत भूल चुक छमा होती है। कछू ना, तो फल तो खाई सकतो है। आप तो पूरे नियाम और विधे विधान से रच तोड़ूंगा। कल बार दसी के सुबा, मारत के अनुसार। ठीक है। नल्ला, एकाचसी समाप्त हो गई है, तो आचसी लग गई है। अब तो ब्रत तोड़ सकतो है। भोजन कर ले। ले। आज तो कार्य कर लीजेगा। मैं ना चाहती कि सब गाउं वाले फिर से आपका उफास उड़ाएं। अरे, इसी छण कार्य आरंब करना आवसक ना है। कुछ खा तो लो। कल भी पूरे दिन व्रत में रहे। अब तो कुछ खा लो। ना ना, अभी बिल्कुल भूख ना है। और हाँ भागवान, तुम्हें चिंता करने की आवशक्ता नहीं है। आज मैं किसी को भी दो शब्द कहने का आवसर नहीं दूगा। अरे, कुछ खाओगे, पीओगे नहीं, तो कैसे रहोगे। अरे, इसी छण कारे आरंब करना आवसक ना है। कुछ खा तो लो। नाना, अभी बिल्कुल भूखना है। और हाँ भागवान, तुम्हें चिंता करने की आवशक्ता नहीं है। आज मैं किसी को भी दो शब्द कहने का आवसर नहीं दूगा। तेर, मैं तेले मठा लेके आती हूँ। ब्रत के बाद पीने से पेठंडा रहतो है। रुक। भूख कहां से होगी। श्रीहरी नाम से पेठ तो भर लेते हो। श्रीहरी, श्रीहरी, श्रीहरी हरी हरी प्रभु हरी। अपक्या वर्थ पुलवाने भी आपके प्रभु ये आएंगे। अब क्या वर्ट के तो लवाने में आपकी प्रभू ही आएंगे हैंगे। माईया, माईया, पहले व्रत तोड़के कच्छु खा तो लो। अभी ना, लौट के आने के बाद, हाँ। बल्राम, ठेहरो बुद, पहले कुछ खा लो। व्रत तोड़ना अवर्शक होता है। माईया ने इका दसी का महत्व बताया। लगता है मुझे सबको द्वा दसी पर व्रत तोड़ने, समाग करने का महत्व बताना होगा। हरी, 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 मेरे हरी अभी अभी तो मैंने बच्चों की माँ को बचन दिया था। कि आज किसी को सिकायत करने का अफसर ना दूगो। और अब मैं प्रभुश्री हरी की कलपना जसोमतिरानी के लल्ला में ही करने लगो। ना ना, जे ठीक ना है। ठीक ही तो है, बिल्कुल सही पैचाना है आपने। बड़े तो बड़े, अब तो बालक भी हमारा उपास उडाने लगे। मैं आपका उपास रही उडाने आया। मैं तो आपके इकाताची की व्रक को उडा कराने आया हूँ। कानहा। तो ये रे आपके छड़ी और ये रे मेरी पीट। सेख, देना तापर तोड। आज तो इसकी पीट सेख के रहूँगी मैं। मैया, खर पे भूकी, मुझे टून रही होगी। गन्यबाद राजकुमार, पर अभी हमें भूक नहीं है। बहुत सारा काम पड़ा है। और अभी थोड़ी ही देर में, संक्री बेहन भी अपनी मठकी लेने आती होंगी। पर मैं आपका वुरत पूरा कराई बिना नहीं चाह सकता। भला क्यों? भक पूका रहे और भगवान खा ले। ऐसा हो सकता है भला। ये… ये कैसा प्रम हो रहा है मुझे। मुझे लगता है अपना काम करना चाहिए। रहा दसी के पहले प्रार में वृत पूरा करना बहुत आवसक होतो है। ना तो इका दसी का वृत भी पूरा ना मानो जातो। इत्ती सारे ज्यान की बातें तुम्हें कैसे पता है लला। जैसे इका दसी की कथा होती है। वैसे द्रादसी की महिमा भी एक बहुत महत्त्वा पूर्ण कथा है। कैसी कथा। पिलकुल सही समय पर आईयो आप। क्योंकि आपको यह कथा आपको अवश्य कुनने चाहिए। मुझे क्यों। पहले सुनतो लियो। फिर स्वे में पता चल जाएगो। बहुत समय पहले एक राजा हुआ करते थे। राजा अंबरीव्स भगवान श्री हरी के बहुत बड़े भक्ते। ओम नमो नाराय राय राय राय। लेट पुन्य के काम करते थे वो। अपनी पत्मी के साथ प्री का नाम रपते रहते थे। उन्होंने बारा माह एका दसी कवरत करो। देर चल पास कियो। और जब उनकी पार्वी एका दसी का बरत रासती के दिन दोडने का समय हुओ। तब में महर्शित दुरवाशा अपनी सो शिचों के साथ उनके महल में पता रहे। प्रभू की इच्छे यही हो। कि हम सब अपना वरत एक साथ तोड़ें। यह तो अत्यधीक प्रसनता की बात है महर्शित। तो फिर ठीक है। हम सब यात्रा से ठके हैं। वरत तोडने से पहले हम इस्नान करना चाहते हैं। जैसी आपके इच्छा महर्शित। जब तक आप लोग लोटेंगे तब तक आपके सारे प्रबंद यहां हो चुके होंगे। महर्शित दुर्वाशा स्नान करना गए थे। पर उन्हें लोटने में विलम हो रहा था। अरिधा गालदसी पर रत फूरा करने का मुरत भीता चाह रहा था। महराज अम्रेस बड़ी विरगरतार के साथ महर्शित दुर्वाशा के लोटने की पतिक्षा कर रहे थे। महराज विरट तोड़ने का महुरत बीता जा रहा है। बस कुछी समय बचा है। महार्शी और उनके शिश्यों के लोटने में ना जाने कितना समय लग जा गया। मेरा सुझाव है कि आप महुरत समापत होने से पहले वरत अवश्य तोड़ने है। गुर्देओ, हमने महर्शी दुर्वाशा को वचन दिया है। कि जब तक को लोटेंगे नहीं तब तक हम वरत नहीं तोडेंगे। इसलिए मैं उनका लोटने के बाद ही भोजन गरान करूँगा। पर महराज मुरत यदी बीद गया और समय रहते हो नहीं आये तो महराज आपका अवरत पूरा नहीं होगा। महराज आपको उसका फल नहीं मिलेगा। महराज 12 इकादसियों का अवरत बेर्थ चला जाएगा। किन्तु गुर्देव। यदी मैंने भोजन कर लिया तो ये तो अतितियों का अपमान होगा। आप उचित कह रहा है महराज। भोजन के लिए उनकी प्रतिच्छा आवश कीजिए महराज। पर महरत रहते हुए एक तुलसी का पत्ता और जल ग्रहन कर लीजिए। इससे आपका अवरत भी पूरा हो जाएगा। और अतिति का मान भी रह जाएगा। आपका सुझाव अच्छा है गुर्देव। जैसे ही महराज ने तुलसी का पत्ता खायो। वैसी महरशित दुर्वाशा लोट आए। महराज। महराज को उपास तोरते देखते बहुत करोते थोगा है। बहुत बड़े भक्त हैं आप। परन तु आप ये नहीं चानते। अपने आतितियों के साथ कैसा व्यवार करना चाहिए। आपने हमें साथ भोजन करने का वचन दिया था। पर अपना फ्रत क्यू दोड़ा आपने। महरशी, मैंने भोजन नहीं ग्रहण किया। कहीं मुरत न निकल जाए इस कारण मैंने एक तुलसी का पत्ता ग्रहण कर लिया। चपपन भोग खाया हो या एक पत्ता अपना व्रत तोड़कर अतितियों का अपमान किया है। मेरा अपमान किया है। अब आपको दंड भोगना होगा। ताकि आप सीख पाएं कि अतितियों के साथ कैसा व्यवार होना चाहिए। महरशी मैंने। महरशी, आप जो भी दंड मुझे देंगे, मुझे सिर्कार है। किन्तु आप क्रोधित मत होईए। क्रोध का कारण आपने दिया है महराज। एक महरशी का अफमान करके राक्षशी प्रवरती का पल्चे दिया है आपने। इसलिए अब एक राक्षशी आपको दंड देगी। हे प्रभू, यदि मैंने सचमे महरशी का अपमान करने की भूल की हो, तो मैं उसका परिडाम भोगने के लिए प्रस्तुत हूँ। महरशी दुर्वाशा को यह अबास ही नहीं था। कि महराज अम्रीश्च ने उनका अपमान नहीं किया था। फिर भी उसे अपमान मानके वो श्री नारायन के भक्त पे संधे कर रहे थे। मैंने भी तो बोला राम की भक्ती पे संधे किया था। ये नारायन जे क्या पाप हो गया मुझसे। संधे किसी अपमान से कम ना हो तो और भगवान सब सह सकते हैं। पर उनके प्रिय भक्तों का अपमान सहन ना कर सकते। इसलिए उन्होंने अस्थ चेप करने का नीरने लिया। पर भप्तों को दोगे स्दोगे संधे किसी अपमान से क्या कर सकते हैं। अंपोो नारायन आए... और फिर भगवान का उच्छुजर सन चक्र नर्चित दुर्वाशा के पीछे पढ़गो यह चक्र तो मेरी और बढ़ रहा है घ्राइ़ा है एय कैसा बहुत शकता है कोई रोको हैसे कोई रोको हैसे कृकार। क्यांसे तेसे बचाते है mayor should dhursha, Prahma लोग जहां पहुचे। ब्रह्मदेव a SH रख्या किझे अ कहते है ब्रह्मदेव साहता कीचे चैर वजह बचागी ये शुदारसा डॉल मेरे पराणों के फीचे Starting मुझे बसा ये प्रहमद है, मुझे बसा ये महरीशी मैं चाहकर भी आपकी साहता नहीं कर सकता ऐसी स्तिती में यदि कोई कुछ कर सकते हैं तो वो है सुदर्शन चक्र के स्वामी विश्ण क्योंकि स्रिष्टी में केबल वही है जो इसे नियंत्रित कर सकते हैं वो ही इसे वापस लोटने का आदेश दे कर आपके प्राणों पर ठाय हुए संकट को दूर कर सकते हैं किन्तु हाँ मैं सुदर्शन चक्र से इतना अवश्य कहूंगा कि जब तक आप विश्णु लोक में पहुँच नहीं जाते वो आपको किसी भी प्रकार की हानी ना पहुँचाएं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आपकी सदा ही जय हो फिर क्या था? भागते भागते मार इसे दुर्वाशा तीरे पाकवांची हरी के हरन में बैकुन पहुच गए तरही माम प्रभू तरही माम मुझे बचाएं मेरी सहता कीजिए प्रभू मेरी सहता कीजिए मैं आपके इस चक्र और उर्जा से नहीं भाग सकता प्रभू किरबया करके अपने सुदर्शन को रोकिए इससे वापस लीजे प्रभू यह संभव है मारिशी एक बार सुदर्शन चक्र मेरे हाथों से छूट जाए तो अपना उद्देश्य पूरा किये बिना मेरे भक्तों की रक्षा किये बिना वापस नहीं लोटता कोई तो उपाय होगा प्रभू क्रिप्या करके मेरे प्राण बचाएए प्रभू मैं सुदर्शन की उर्जा से जलकर भस्म नहीं होना चाहता प्रभू आप जो कहेंगे मैं करूंगा प्रभू मेरी साहता कीजिये कि एक उपाय है कि मुझे नहीं लगता कि आप वो कर पाएंगे मैं मैं अवश्य करूंगा मैं अपनी प्राण रक्षा के लिए कुछ भी करूंगा प्रभू आपने मेरे भक्त राजा अम्रीश को भक्ति का कर्तव्य निभाने के लिए अपमानित और दंडित किया है मारिश पर भक्त की रक्षा करना भगवान का करतव्य है इसलिए यदि आप भक्त राजा अम्रीश के पास जाकर शमा याचना करें और यदि वो आपको शमा कर दें तो ही ये चक्र आपके प्रान लिए बिना लौट करता है अन्य था आप तो जानते हैं मारिशी मेरे भक्त का अप मेरा अपमान नेरा अपमान भक का अपमान भग्वान के अपमान से कमना हुथ तो है मार इशी दुर्वाशा को भी ये बात समझ आई और फिर उन्होंने माराज अम्रीश से खमा याचना की महराज, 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 मुझे ख्यमा करना, महराज. मुझे बहुत बरी भूल हो गई महरशी, महरे आप हमारे चल óड़्च हुए, यह उचेट नहीं. महराज, आप नारयन के सच्चे भक्त हैं. मैंने आपको अपमानित किया दंडित करने का प्रयास किया महाराज इस अपरात के लिए मुझे ख्यमा कीजिए महाराज और इस सुदर्शन चक्र से मेरे प्रान बचाईए महाराज ये महान सुदर्शन यदि महर्शी के लिए मेरे हिर्दय में अभी भी वही सम्मान और प्रेम हो जो इनके प्रथम आगमन पे था तो किर्पिया आप अपने धाम वापस लोट जाएए आपका बहुत बहुत धन्यवाद महराज अमरीश मैं आपको आशिरवाद देता हूँ कि आप देवराज इंद्र के समान शक्ति शाली हो आपकी कीर्थी का पताका दसो दिशाओं में फैराए मेरी बस एक ही इच्छा है महराज कि मैं आपके साथ अपना उपास तोड़ सकूँ अवश्य महराज हम सब भोजन आपके साथ करेंगे और अपने आपको नारायन की सेवा में अर्पित करके वरत को पूरा करेंगे क्योंकि आज जो यहां हुआ है उससे सिद्ध हो चुका है एक दशी व्रत का ख़ग दवादर्शी की सुब्य भोजन करने से ही प्राप्त होता है इस कठा से अम्मेद पता चलता है कि सबीक को दशी की सुब्य भर पेड भोजन करके एक दशी गरत पुरो करना चूए और दूसरी बात भगवान की सची भक्ति अपमान कभी ना करनो चाहिए उनके साथ सदेव प्रेम से ववार करनो चाहिए यही भगवान को सबसे अधिक प्रिया है भया बोला राम, मैंने भी स्री हरी पे तुम्हारे विश्वास का उपवास उड़ाया था मुझे क्षमा कर देओ ना ना, आप शमा मांग कर मुझे लज़ित मत करो आप तो मेरी बेहन जैसी है जब मैर्शी दुरवासा जैसे महान रशी को भी प्रभू के भक्त से क्षमा मांगनी पड़ी तो मैं तो बहुत ही तुच्छू मुझे आपके किसी भी बात का बूरा ना लगा पर पतो है प्रभू को कौन सी बात प्रभ बूला रखतो है कौन सी बात जब उनका भक्त मुका रहे नमेब अपना वरत पूरा ना करे और जैसा कि आप सबी ने अभी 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 घथा से सीखो आए इकादसी के वरत को दादसी के सुवा अबसे पूरा करनो चीए अब अब आप जाओ अपना वरत पूरा करो मैं आपके लिए चल लेके आती हूँ मैं आपके लिए चल लेके आती हूँ मैं आती हूँ करता स्क्राइब कारा कि आतार पूरा को मैं आतार हूँ झाता स्क्राइब के लिए चाहँ जह क對了 कान्हा हुलो गागा, सिजरील छुपालो मुझे, महीया आरही है, बहुत क्रोध में लगती है आज तो बाद दंड मिलेगा अभी छाण भर पहले तो यह साक्षात भगवान की रूप में बात कर रहे थे और अब अचानकी ऐसे बालक बन गये, जो मैया से दंड मिलने के भैस से ब्याकुल है हुला गागा, कि सोचन फड़ गये, तिग्रेज छुपालो मुझे मुझे, बात करे कि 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 किते कि वात करे बाद एक ब बात कर दंड मिलने कर दो को קिका मैंने तो अपने प्रभू को देखा है मैं अपने लल्ला को ढूंड रही हूं उसे देखो है आपने वही तो मैं भी कह रहा हूं जासोदा रानी मैंने सिर्फ और सिर्फ अपने प्रभू को देखा है जे तो अब भी अपनी भक्ती में ही खोया हुआ है इससे पूझ के कच्छू लाबना है मुझे ही डूलना पड़ेगो बच गए संक्री मौसी काना को देखो ये क्या कहीं सब कहते थे स्रीहरी मेरे घर ना आ सकते देखो आज प्रभू आ गए उन्होंने अपने हाथ से मेरा व्रत पूरा करायो हाँ आते हैं और आगे भी आएंगे हमारे स्रीहरी हमसे मिलने और आके मौक्ष देंगे हैं न मैं न निकालूंगा अवस्य निकालूंगा पर तब तक नहीं निकालूंगा जब तक आप मेरी सारी बातें मान नहीं लेते हैं कौनसी बात प्रभू मुझे मोक्ष प्रदान कर दीजिये प्रभू ततास्तू ना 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 प्रभू मेरे साथ साथ मेरे परिवार को भी मोक्ष दे दीजिये ततास्तू अब तो निकाल दो मैं यह देख लेंगी ना प्रभू मेरे परिवार के साथ मुझे से जुड़ी हुई हर वस्तू जीव जन्तू प्राणी गाय बैल भैस सभी को मोक्ष प्रदान कर दीजिये प्रभू अगे डास्तू प्रभू आप सच में अदभूत हैं मैंने जो मंगा आपने बीना सोचे समझे सब प्रदान किया तो मैं ही अपने मांगए बढ़ाता रहा प्रभू मुझे शमा कर दीजिये प्रभु मुझे शमा कर दीजे आईए प्रभु प्रभु आप तो प्रभु हो हरी हो भगवान हो आप चाहते तो इस मटके से स्वैम निकल कर बाहर आ सकते थे फिर मेरी आपने हर इच्छा क्यों पूरी की क्योंकि मेरे भग्त की इच्छा पूरी करने में मुझे भी प्रसंता मिलती है ना तो मैं अपने अक्तुक का अपमान से सकता हूं और ना ही उनकी इच्छा अथूरी आने दे सकता हूं क्या कहिती तुने कि तु फिर से छल ना करेगो फिर मुझे बिना बताए घर से बाहर कैसे निकलो च्छा करना मैया फिर जो आपने शिखाया था अनों तू उसी काई पाधन करो हूं फिर से चतुराई करो है ना आप इने तो कही थी ना यदि कच्छू कलने से किसी को हानी ना पाचूरी हो या फिर किसी अच्छे कारिय में सहायता हो रही हो तो आगया लेने की आसक्ता ना हूथी यदि तेरे कच्छो करने से किसी और के कोई हानी ना हो रही हो या किसी के अच्छे कारे में सहायता हो रही हो तो मुझसे आग्या लेने के आवसकता ना है तो किस अच्छे कारे के लिए आया है यहाँ? दादसी के सुबर एकादसी का वुरत खोल के हुजन करा जातो है ये बात ना तो पूला खाक को पता थी ना तंकरी मासी को और ना ही किसी और को और तुझे पता थी? हाँ, मेरी मैया ने बहुत अच्छे से स्काया है न मुझे? जैसे कल तुने एकादसी काथा सुनाई थी ना आज वैसे ही तेरे लल्ला ने सबको दो आदसी काथा सुनाई है सच्छी अशोदा रानी जी इसने तो हमारी आखे ही खोल दी और भाबी सच्छी तो ये है कि मुझे पीना पतो था कि जे इतना बड़ा ग्यानी है और इतना अधिक सबस्दार ही तुन आदसी की कथा? वो तो मैंने इसे कमी सुनाई ही ना है फिर इसे कैसे पता थी? रानी जी, जो स्वैम भगवान है भला उन्हें कैसे कुछ नहीं पता होगा? मैंने तो इन्हें पहचान लिया और हाँ, आप सब लोग भी इन्हें अपने अंतरमन की आँखों से देखिए हो सकता है, इन्हें पहचान पाएं ये कोई और नहीं है स्री नारायन मेरे स्री हरी, मेरे प्रभू जे, स्री हरी ये क्या कर दिया बूला? जिस रासर को मैंने इतनी कठे नाई से बचा क्या लगाता सब के सामने उसे उजा कर दिया तुमने नारायन नारायन स्री नारायन स्री नाराइ स्री नारायन स्री श्री नारायन वो में ना याँ है, आँ याहा दजाओ सुरी नाइ हुछ हुछ सुरी नाइ सुरी जाँ स्री नौरायत, नभू जिस राश्चा को इतने चतना से संभाल के रखाता, अरू सब के सामने खुल गया और तो और मेरा भेट मैया को भी पतो चल गया, बाबा सब कहते रहे बर मैंने इतना मानी सब ने कही थी कि आप भागवान है और मैं मूरग आपको पहचानी ना पाई किती अभागी हूँ मैं जिस मुह से मुझे आपकी महिमा गानी चाहिए थी उसी मुह से मैंने आपको डाटो है जिन हाथों से मुझे आपके चरण चूने चाहिए थी उन हाथों से मैंने आपके कान पकड़े मुझे तो आपकी सेवा करनी चाहिए थी प्रभू और मैंने आपको दर्ण दियो आपको अखर से बांद दियो बाबली हो गए थी प्रभू अपने स्री नारायन को अपने प्रभू को एक साधारन से बालक समझ लियो मैंने मैं आपके लिए भगवान नहीं हो मैया साधारन बालक ही हूँ बस आपका लल्ला बुद्धिन रास्ट हो गए थी भूल पर भूल करती चली गए आज भी आपके बीचे बीचे चड़ी लेखर तोड़े चले आए आपको दोश मत दो मैया आपके सुमता के लिए तो जनम गिया है मैंने हमारा जमन बदलने मत दो मेरी ले वो ही पुरानी बैया बनी रहो आप और मुझे रहने दो आपका वो ही नटका चला मुझे चबा कर दो प्रभू मुझे चबा कर दो पाबा यह कैसा अन्त हो गया है मुझे बगवान मानने लगी पर मैं इस तो सिकार नहीं कर सकता अभी नहीं बाबा इत्ती सिक्रण नहीं आप ऐसे खड़े कियों बाबा कुछ ऐसा करो ना कि मैया फिर से मेरे मैया बन जाए उनकी रिष्टी में भक्ती नहीं ममता चीजे मुझे कानम मेरे सामर्थ में होतो तो दाहू आप ते बड़े भाई हो अपने चोड़े भाई की साहिता करो ना जिससे मैया सब कुछ भूल जाए मैं क्या कर सकता हूँ काना कोई तो साहिता करो मेरी अपने आपको समहा लिए प्रभू देखो यह क्या हो गया बैया को साब पाता चल गया आभी तुम मुझे मैया की ममता का सोग बुरीत तर बिलाए नी था योग माया कितनी अद्बुत है ममता की शक्ती भगवान को भी एक साधारन बालक बना देती है बालक की बना रहना चाहता हूँ है नहीं चाहता दिविय होना नहीं चाहता भगवान बनना बस मैया की गोड में रहकर ममता की रश से सेम को भिगनो जाता हूँ इनकी डाठ फटकार का थुख पाना चाहता हूँ कुछ भी करे योग माया पर इन सब को बुला दो मेरा सत्या पर इन्हें तो मोक्ष का वर्दान मिल गया है प्रभू इसलिए इनके लिए समय की गती को लोटा पाना संभव नहीं होगा प्रभू अब मुझे ये सब भूलने की कोई आवशक्ता नहीं है मुझसे जो तुटी हुई है अब वो दुबारा कभी नहीं होगी और आज के बाद आपका ये सत्य मैं किसी को नहीं बताऊंगा प्रभू क्योंकि मुझे पता चल गया है कि आपका ये सो मती मैया के लला बने रहना कितना आवस्यक है मुझसे जन उचनीर आपका ये स्टपक्ता मुझसे बता है आपका ये स्ट्स्क्ता माईया आपके छड़ी पहले चुपके से भाग जातो है फिर स्वायमी छड़ी में पकड़ा रहो है हैं नटखट कहीं का हसी आ रही है अरे आपकी लीला अद्बूत है प्रभू और अद्बूत है आपका माईया के प्रति प्रेम हसी ना है माईया यह जो प्रसंता है अपने माईया के मिल जाने के प्रसंता अच्छा धून मैं तुझे रही हूँ और तू कह रहे हो कि मैं मिल गई तुझे तो घर चल लल्ला, अच्छे से पिटाई करूँगी तेरी जब पिटाई से गाल लाल होंगे ना तेरे, तब हसी बन होगी तेरी चल रखता हैं बईया की आओ चतन स्मिति बाप्रस आ रहा है क्या होगो ना कच्छुना आपको बताऊंगी तो और हासेंगे मुझे बोल दो, मैं अपास ना उडाऊंग, सच्ची देखो, देखो इसे कैसे हास रहो है मेरी हाथ में चड़ी है, महिया क्रोधित है, पर जे सित्तनिक में भेहना लग रहो ऐसे, हां हसे जा रहो है तूनों बाबा लल्ला एक जैसे हो, चल तू, चल चल दावो आपने बड़े भाई हो, अपने चोटे भाई की साहिता करो ना, किससे महिया सब कुछ भूल जाए सुबल, तू कचू खा क्यूं न रो है प्रती करना था, तो बनराम के जैसे कल कर लेतो, कल तो एक आदाजी भी थी काना के बीना कचू करने का मेरा मनीना करतो बाट तो सस्थी है, उसके बीना गोश और अनबेश सा लगतो है, जैसे कित्ता भारी कारिया है वे अफ्ता में करना परता है सही कह रहे हो तुम तुनो मैं तो गौपालग भी इसलिए बना था ताकि कारना किसां खेलने को मिल जाए बल्रम तो हमेरा सका का और मुख्या दिखे रुख जाओ तुम सब कुछी देर इस्राम कर सकते हो तुम सब का सखा पहले हूँ और तोली का मुख्या पाद में इसलिए कब्राने क्या हो सकता नहीं है जो भी बात है बिना ही जग बता सकते हो मुझे तो फिर कुछ ऐसा करो ना कि काना फिर से हमारे साथ गोच आरण करने के लिए आरे लगे झाह पाले बताइ झाह